काम याभी येशू से मिलती है येशू के द्वारा सब काम सफल होंगे काम याभी येशू से मिलती है येशू के द्वारा सब काम सफल होंगे चिंता ना कर बेटे चिंता ना कर बेटी येशू तेरे संग है हाँ येशू तेरे संग है हाँ येशू तेरे संग है हाँ येशू तेरे संग है बने रहोगर चरनों में ये शुके तुम सफल होगे पूरी करोगर उसकी ही मरजी ब्याकुल तुम न रहोगे चिंता ना कर बेटे चिंता ना कर बेटी, येशू तेरे संग है, हाँ येशू तेरे संग है दिन रात तुम गर प्रभु को ढूंडोगे, तुम सफल होगे कोई कमीना होगी तुमको जब वो राह दिखाएंगे चिंता ना कर बेटी, चिंता ना कर बेटी, येशू तेरे संग है हाँ येशू तेरे संग है हाँ येशू तेरे संग है सेवा प्रभु की गर तुम करोगे, तुम सफल होगे पूरे दिल से तुम उनको चाहो तो आनन्द ही आनन्द है सेवा प्रभु की गर तुम करोगे, तुम सफल होगे पूरे दिल से तुम उनको चाहो तो आनन्द ही आनन्द है चिंता ना कर बेटे, चिंता ना कर बेटे, चिंता ना कर बेटे, चिंता ना कर बेटे, येशु तेरे संग है, ये शू तेरे संग है, हाँ ये शू तेरे संग है, हाँ ये शू तेरे संग है, काम्याबी ये शू से मिलती है, ये शू के द्वारा सब काम सफल होंगे और सुबह देखा तो मेरी पत्नी को एक भी छीक नहीं आई सुबह उटकर खिड़की खोली तो कोई अलर्जी नहीं हुई किसी तरह की कोई छीक नहीं आई नहीं तो खिड़की खोलते ही छीक आजाती थी धूल जारती छीक आजाती थी लेकिन अगली सुबर से मुझे कोई भी चीक नहीं आई तु मत डर विश्वस नहीं ये बन कर रहे वियर नॉट आउनली बिलीफ एश्व आकर चुएंगे चमत्दार होगा ये विश्वास कभी तूटना नहीं चाहिए एश्व के लिए धर्म जाती वगेरा अमीर गरीब ये सब कोई माहिने नहीं रखता लोग दूटकुडी में रहते हैं मेरे पती सेवा खारे करते हैं मेरे खांदान में मेरी मा को मेरे भाई को, मेरी बहन को मेरे सगे में जितने भी है सभी को वीजिंग की भीमारी है ये एक तरह से कांदानी बीमारी है इस बीमारी से सबने दुख उठाए लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा दुख उठाए मुझे बहुत ज़्यादा खांसी आती थी आखें बहुत भारी-भारी रहने लगी थी घर में जरासी धूल भी आ जाती या खिडकी खोलती तो जो हवा आती वो मुझे अच्छी नहीं लगती थी कान अजीब से बजने लगते थे आखों में जलन होती थी और आखों से एकदम पानी बहता था आखों से पानी बहता रहता था शीना दर्द करता था बहुत दुख उठारी थी इस बीमारी ने मुझे बहुत तकलीफ थी, छीक आती थी तो लगता था मैं मर जाओंगी छीक भी ऐसी कि नारमल आदमी अगर दो तीन बार छीक ले तो उससे भी बरदाश्ट नहीं होगा और इसे तो पचास छीकें, सो छीकें, छीक पर छीक आती ही रहती थी इसकी नसें खिचने लग जाती थी, हाथ पयर फूल जाते थी, वो सही से एक जगह पर रही ही नहीं पाती थी सब को आईस क्रीम खाते वे देखकर मेरी भी बहुत इच्छा होती थी आईस क्रीम खाने का मेरा भी मन करता था, मेरे बच्चे मुझे मना करते की मा तो मत खाओ, मा तो मत खाओ और अगर मैं कभी जित करके आईस क्रीम खा भी लेती, तो हालत खराब हो जाती अगर घर की साफसफाई करने लग जाती तो मेरी हालत इतनी खराब हो जाती थी कि मैं कुछ भी नहीं कर पाती थी चरासी धूल भी आती तो मुझे छीक आ जाती छीकने के बाद एकदम से कमजोरी लगती पूरा शरीर ढीला पड़ जाता हाथ पैर की नहसे एकदम से खिचने लग जाती इतना जादा दर्द होने लग जाता था कि मन करता की कोई दबा दे बच्चों को स्कूल लाना ले जाना भी नहीं हो पाता था स्कूटी चलाती तो ब्रेक भी नहीं दबा पाती थी इतना जादा दर्द होता था हाथ की पैर की नसे खिचने लगती थी बच्चों को स्कूल से नहीं लापाती थी और पूरी रात मुझे नीन नहीं आती थी वीजिन था इलाज कराने के लिए मैं कई अस्पतालों में गई दूतुकुडी में जो भी अस्पताल बताते थे वहाँ वहाँ चा के दिखाया तो कुडी जिले में जितने भी अस्पताल हैं सब अस्पतालों में दिखाया घर में दो बच्चे हैं उनसे इसकी यह हालत देखी नहीं जाती थी मैं प्राइवेट नौकरी करता हूँ इसलिए ज्यादा चुट्टियां भी नहीं ले सकता था इसकी हालत ऐसी थी कि मैं बाहर किसी को बता भी नहीं सकता था इराज से ठीक नहीं हो रही थी मैं चुट्टियां भी नहीं ले पा रहा था और नहीं चुट्टी मिलती थी अपनी पत्नी को ऐसे ही मैं छोड़ कर नोकरी पर चला जाता था किसी भी अस्पताल में मेरी बीमारी ठीक नहीं हुई ये बीमारी ठीक कराने के लिए मैंने बहुत पैसा भी खर्च किया और इस बीमारी से 19 साल तक मैंने दुख उठाया जब इस तरह से मैं दुख उठारी थी उसी समय 2012 में हम नालमावडी गए दरार की प्रात्ना में शनीवार का दिन था जब वहाँ पर प्रात्ना हुई हमने प्रात्ना में जाकर भाग लिया और उसी समय भाई मोहन ने मंचपर से संदेश दिया मत डर विश्वस निय बन कर रहे हललुया परिस्थिती बहुत ही भयावा हो गई अब चमतकार होने का कोई आफसर नहीं और प्रबु कह रहे हैं तु मत डर विश्वस निय बन कर रहे फियर नॉट आउनली बिलीव परिस्थिती चाहे कितनी ही भयावा क्यों नहों अब उठ नहीं सकते बैठ नहीं सकते बाहर कहीं जा नहीं सकते परिस्थिती ऐसी भयावा चाहे जितनी भी हो एशू आकर चुएंगे चमतकार होगा ये विश्वास कभी तूटना नहीं चाहिए यही प्रभु कह रहे हैं आमेन तब मैंने भी विश्वास रखा उन्होंने कहा जो भी वच्चन अनुसार विश्वास रखेगा उसे चंगाई प्राप्थ होगी ऐसा कहा मंच पर जब सब गवाही दे रहे थे तब मैंने एक गवाही सुनी एक ने कहा कि जब वो यहां आया तो छड़ी के सहारे आया था चल नहीं पाता था और जब भाई मोहन ने प्रातना की उसके लिए भारी मन से प्रातना की और उसी दोरान वो बिना छड़ी के चलने लग गए और ये सब मैं देख रही थी तोने चंगाई देने वाले प्रभू मुझे चंगा नहीं करेंगे क्या मैं भी इशु पर विश्वास रखके ही आई हूँ इस सांस की विमारी से मैंने कितनी तकलिफ उठाई है इतने सालों तक दुख उठाए ना चानी कितने अस्पतालों में जाकर दिखाया फिर भी ठी चंगा नहीं है सिर्फ मेरे प्रार्थना करने से कुछ नहीं होगा तुम प्राथना करोगे तो इससे कहा की मैं एस डेखना और मैं वहां से अपने घर चली गई मेरे पतीने मेरे लिए दवाईyां लाकर रखी हुई टी लेकिन मैंने सारी दवाईया उठाकर कचरे के ढपे में डाल दी उन्होंने कहा कि ऐसा मत कर दवाईयों के बिना तेरी हालत खराब हore जाएगी, हालत जादा खराब उगई तो रात में ही होस्पिटल जाना पड़ जाएगा, मैंने कहा नहीं नहीं, बाई मोहन ने कहा है कि तुम कि महीमा देखोगे मैंने विश्वास रखा है मेरी बीमारी चंगी हो जाए कि ऐसा विश्वास रखकर ही मैं आई हूं मेरा विश्वास मत तोड़ो बोलकर मैंने सारी दवाईयां उठाकर कच्छर के डब्बे में ढालती भाई ने कहा सब मिलकर रोज प्रार्थना करो उस दि कोई चीक नहीं आई नहीं तो खेटकी खोलते ही चीक आजाती थी धूल जारती चीक आजाती थी लेकिन अगली सुबह से मुझे कोई भी चीक नहीं आई और जो भी मेरा मन करता था में खाने लग गई मुझे किसी तरह की कोई परेशानी नहीं हुई मैं पूरी तरह चंगी हो गई मेरा पूरा शरीर स्वस्थ हो गया मैंने आइस्क्रिम खानी शुरू कर दी नारियल का पानी शिकंजी सब पीने लग गई बच्चों को स्कूल ले जाती हूं लाती हूं नसों में जो खिचाव आता था वो सब बंद हो गया यह ए प्वार बंद तो Mormon को से लगया outta कर दो राल मींजी सीया मैं त幾 ढुंचों में जारी सब बंद हूं जारी स्कूल लाट ले जातां कि आम सों कर दो से लंद होग भी придिए धुट पहां चाहिए अब मेरी पतनी का कोई इलाज नहीं चल रहा है न अस पता जाना पड़ता है ना पैसा खर्च हो रहा है वक्तं स्वस्थ है चंगी हो गई है अब मैं साथ सालों से विल्कुल ठीक हूँ, मेरा कोई इलाज नहीं चल रहा है, विश्वास रखोगे तो परमिश्वर की महीमा देखोगे भाई मोहन ने कहा था, वैसे ही मैंने विश्वास रखा, इश्व ने मुझे चंगा कर दिया, चंगा ही देने वाले इश्व की करोड स्वागत करता हूँ, आज के दिन भी आप से बात करके मुझे बहुत खुशी हो रही है, प्रभु एश्व आप से बहुत प्रेम रखते हैं इसलिए, आप से मिलके आपको आशीश देने के लिए, आपके लिए चमतकार करने के लिए, इस प्रकार का एक सुनहरा आवसर उन मुझे कोई चंगाई नहीं मिलेगी, ऐसा विचार मन में होगा, इश्व के लिए धर्म, जाती वगेरा, अमीर, गरीब, ये सब कोई माहिने नहीं रखता, इन सब में कोई भेदभाव नहीं, वो हर एक से एक जैसा ही प्रेम रखते हैं, वो आपको भी चाहते हैं, इश्व मसिह आप से ब्रेम रखते हैं, इसी लिए ये कारिकरम देखने के लिए उन्होंने आपको बैठाया है, अब देखिए, मुत्तु विजिया नाम की जो बहन है उसके लिए, ईश्व ने जो चमतकार किया, वो खुद उन्होंने बताया और आपने सुना, वो परिवार आज भ वाली बात नहीं है, इश्व के बारे में जूटी गवाही देने की किसी को आवश्यक्ता ही नहीं है, और ना है इस प्रकार प्रभु चाहते हैं, सच बोलना है जो कुछ हुआ हो, और उन्होंने वही बताया है, अब देखिए उस खांदान में, सब को वो बिमारी है, पीड शाप के कारण भी हो सकती है, इसलिए इस प्रकार से मा, पिताजी, भाई, बहन सब बीमार होते हैं, और उस पर किसी दवाई का कोई असर नहीं होता है, वो शाप के कारण आने वाली बीमारी हो सकती है, शाप के विशे में पवित्र शास्त्र में लिखा है, शाप जो पीड मनुष्यों को ईश्वर मान कर जब पूजा करेंगे तो वो शाप में बदलेगा। इमानी की कमाई, इससे समाज का नुकसान होता है। दूसरों को क्षती पहुचाने जैसा कारे यदि आप करेंगे तो वो शाप लेकर आता है। और कोई उस बीमारी से ग्रस्थ है क्योंकि ये बीमारी पीडियों से चली आ रही है। ये एक प्रकार का शाप है। उसका इलाज कराया लेकिन किसी भी दवाई ने कोई असर नहीं किया। ये सेवक की कही बात है। इसलिए कईवार जब मेरे पास लोग व्यक्तिकत रूप से प्रात्ना कराने के लिए आते हैं तो मैं कहता हूँ सभा में आओ। और उनसे कहता हूँ कि आकर वचन सुनो। अकेले में प्रात्ना करने के लिए मैं किसी को सला नहीं देता। इसका कारण क्या है पता है। मोहन लासरस किसी को भी चंगा नहीं कर सकता। मैं क्या आपका सरदर्द दूर कर सकता हूँ, नहीं कर सकता, हो सकता है, डॉक्टर आपको दवाई दे तो आप ठीक हो सकते हैं, क्योंकि उन्होंने डॉक्टरी पढ़ी है, तो मैं बला कहां से चंगा कर सकता हूँ, मैं किसी भी बिमारी को चंगा नहीं कर सकता, लेकिन मेरे इशू चंगाई देते हैं, वो हर बीमारी को चंगा कर सकते हैं, ये मैं जानता हूँ, क्योंकि उन्होंने मुझे चंगा किया, मेरे मृत्यू के बिस्तर को बदला, उन्होंने मेरे लिए चमतकार किया, मैंने उसका अनुभव किया, इसलिए हिम्मत से बोलता हूँ कि इशू पवित्र शाष्टर में कहा है, मेरे लिए उन्होंने किया है, मैंने अपनी आँखों से चंगा होते हुए स्वयम को देखा, मैं चमतकार नहीं कर सकता, मेरे एशु चमतकार करते हैं। लेकिन इसके लिए हमसे विश्वास की वो अपेक्षा रखते हैं। तु विश्वास हैं, अपने हृद़े में तु मुझे स्थान दे, मैं तेरे ह्रद़े में वास करूंगा, तेरा पिता बनके रहुँगा, तु मेरे संतान बनके रहे, मैं तुझे शानती दूंगा, मरने के बाद नित्य जीवन स्वर्ग लोग का भाग्य दूंगा और उसके लिए तेरे हर इसके अलावा वो कुछ नहीं पूछते हैं। विश्वास, उनके ऊपर जो विश्वास रखते हैं उसी के लिए विश्वसनी ये बातों को सुनें। और इसलिए लोगों को प्राथना से पहले सु समाचार सुनाते हैं। वचन बोलते हैं। एशु के मुह से जो वचन निकले हैं उनमें सामर्त्य है, उसमें जीवन है, उसमें प्राण है, वो बोलते हैं, वो छुटकारा दिलाते हैं, चमतकार करते हैं, चंगा करते हैं, इसलिए इतने सालों से इन वचनों को बोल बोलकर सूसमाचार का मैं प्रचार करता हूँ, मैं एस भेहन ने सुना तू विश्वास रखेगी तो परमेश्वर की महिमा को देखेगी. यह वचन किसका है? मेरा नहीं है. इश्वन कहने के लिए कहा? मैंने कहा. यह पवित्र शाष्त्र में यहना ग्यारव हमा अदिया ऐ. उसके चालीसमे वचन में लिखा है. तो विश्वास करेगी तो परमेश्वर की महिमा को देखेगी एक युवा मर गیا उसे दफना दिया गया है उसकी बहने इश्यू का सामने रो रही है प्रभू इश्यू उसे जीविद होने के लिए कहते हैं नहींibt वो अंत के दिनों में जीविद होगा, ऐसा तुमने कहा है, नहीं तु विश्वास करेगी, तो अभी तु परमीश्वर की महिमा को देखेगी, इसका अर्थ है कि चमतकार देखेगी, इस प्रकार से मरे हुओं को उन्होंने जीविद किया, हमारे विश्वास को प्रभू दिर्ड बनाते हैं, उ मैं सब विश्वास, और प्रभू ने उसे द्रिड बनाया, इश्व को देखकर प्रार्थना की, मैंने उन पर हाथ रखकर प्रार्थना नहीं की, भीड में इश्व को देखकर प्रार्थना करने के लिए मैं केवल सहायता कर सकता हूं, कि प्रार्थना करो, इश्व का नाम पुकारो, मैं बस यही करता हूँ, मैं प्रभू का सेवक हूँ, मैं आपकी तरह साधरन मनुष्य हूँ, मैं किसी के लिए चमतकार नहीं कर सकता, ईशू चमतकार करते हैं, उसे कैसे प्राप्त करना है यही बताता हूँ, बस इतना ही, उस बहन ने पुकारा, विश्वास रख और उसी क्षण चंगाई मिल गई। और देखे आज तक कितने खुश और स्वस्त रह रही हैं। पूरा परिवार गवाह बनकर खुशी से गवाही दे रहे हैं। पती ने खुशी के आंसुओं के साथ गवाही दी। देखाना तो आपके लिए क्यों नहीं करेंगे। करेंगे क्योंकि ईश्व आपसे भी प्रेम रखते हैं। आपके लिए भी चमतकार करना चाहते हैं। आपको बस इतना करना है विश्वास रखना है। बेंट चड़ाने से अद्बुच चंगाई नहीं पाएंगे। प्रभू को पैसों की कोई आवशक्ता नहीं है। बस उन पर वि प्रदान करेंगे ऐसा विश्वास रखना है। बस इतना ही। इसमें परेशानी क्या है। कोई पैसा मांगता है तो दे देते हैं। कोई अगर कह दे कि नंगे पैर 100 किलो मिटर चलकर आ अशिरवाद मिलेगा तो आप नंगे पैर चलने लगते हैं। इश्व ने तो ऐसा देखें। बस इतना ही। तेरे लिए मैं क्रूस पर सब कुछ ढोचुका हूं, अत्या चार सही चुका हूं तुझे। अब कुछ भी सहने की आवश्यक्ता नहीं है। दूख उठाने की आवश्यक्ता नहीं है। इसमे आप के लिए विश्वास रख सकते हैं। अपने घर म आप मसी हैं या गैर मसी हैं ये भेदभाव इशू नहीं रखते हैं। इस समय आपके पास ही इशू हैं। इशू मुझे सपर्श करें, मेरे लिए इशू एक चमतकार करें। मुझे खांदानी बिमारी है, शाप का बंधने मुझे चुटकारा चाहिए। इसी समय इशू छु वही हमारे शाप के परिहारी हैं। पैसे वगेरा देने से इसका परिहार नहीं होगा। या किसी भी तरह की भेंट चड़ाने से आपका परिहार नहीं होगा। इशू मसीही क्रूस पर आपके लिए परिहारी बनकर लहू बहाकर मरकर पुनह जीवित हुए। उन पे विश् विश्वास रखना काफी है, मुफ्त में चुटकारा मिलेगा, वही आपके परिहारी हैं, अब आप विश्वास रखते हैं न, मेरे साथ मिलकर प्रार्थना करेंगे न, हम प्रार्थना करें, प्रभू अभी आपके लिए चमतकार करेंगे, ठीक है बीमारी की जगह पर अपन आँखो पर हात रखें। अब जब मैं आपके लिए प्रार्थ न करूंगा तो प्रभू का सामर्थ ये उत्रेगा, आपको चमतकारी छुटकारा प्राप्त होगा। एशो इसपर्ष करो, एशो चमतकार करो, एशो मैं विश्वास रखता हूँ, एशो का नाम लेकर पुकारें, हम प्रार्थ न करें। परम पिता, ये सू समाचार सुनकर मेरे साथ प्रार्थ न करते, इन बच्चों के लिए मैं प्रार्थ न करता हूँ पिता, तुम पास वालों के लिए ही नहीं, दूर वालों के लिए भी परमेश्वरो, तुम इन घरों के अंदर आए, उसके लिए तुम हर इस्तूती हो, इन समय तुम्हारा दैविक सामर्थ इन पर उतर कर आए, समस्त बीमारियां एशु के नाम से दूर हो जाएं। पीडी दर पीडी पीछा करने वाली जो बीमारी है, आस्थमा की बीमारी, दमे की बीमारी, कैंसर की बीमारी, प्रभु पीडी दर पीडी जो भी बीमारी चली आ रही है, वो चाहे कैसी भी हो, उस शाप के बंधन एशु के नाम से तूट कर बिखर जाने चाहिए, एशु के लहू के सामर्थ्य से शाप के बंदन तूट जाने चाहिए एशू के नाम से पीडी दर पीडी की जो बीमारी है वो दूर हो जाए मैं उसे फटकारता हूँ विश्वास के साथ तुम्हारा लहू इन पर मलकर में प्रार्थना करता हूँ तुम्हारे घाओं से हम चंगे होते ह है ऐसा हम पढ़ते हैं तुम्हारे घाओं वाले हाथ इन्हें स्पर्श करें इसी समय ईशू के नाम से चंगाई प्राप्त होनी चाहिए समस्त बीमारियां दूर हो जाए ईशू के नाम से कैंसर की गाठ लुप्त हो जाए ईशू के नाम से ब्लट कैंसर लुप्त हो जाए इशु के नाम से हे प्रभु इनकी हड्डियों में धमनियों में चंगाई देने वाला सामर्थ उत्रे इशु के नाम से लंक्स में दिखाई देने वाली समस्या इशु के नाम से दूर हो जाए गुर्दे चंगे हो जाए गुर्दों की बिमारी चंगी हो जाए लीवर में जो जो समस्य है ईशु के नाम से दूर हो जाए किड्नी को अद्वु चंगाई प्राप्त हो पित में जो कैंसर है वो ईशु के नाम से लुप्त हो जाए चंगाई प्राप्त होनी चाहिए प्रव आँखों में जो कैंसर की गांठ दिखाई दे रही है वो लुप्त हो जाए इसी स के नाम से उनकी बीमारी दूर हो जाए आस्थमा की बीमारी से दुख उठाते बच्चों को देखो अपने घाव वाले हाथों से छुओ दुर बलता वाली बीमारी लुपत हो जाए ईशु के नाम से बीमारी लाने वाली दुष्टा आत्माओं को मैं फटकारता हूँ ईशु क के नाम से जो भी बिमारी है वो चंगी हो जानी चाहिए नासूर बिमारिया लुप्त हो जाएं आस्तमा की बिमारी दूर हो शाप के बंधन तूट कर विखर जाएं इस समय जो चलने ही पाते हैं वो उठकर चलने लग जाएं ईशु के नाम से इनके पैरों को सामर्थ्य मिले जो बिस्तर पर लेटे हैं इशु के नाम से वो उठकर चलने लग जाएं इसी समय पैरों में सामर्थ्य उतर कर आएं बच्चे जो चलने ही पाते हैं उनके पैरों को ताकत मिले इशु के नाम से हड़िया नसें सब नए में बदल दो बच्चे चलने लग जाएं इशु के से बच्चों को अद्वुत चंगाई ही प्राप्त हो प्रभू जो भी जैसा चमतकार चाहते हैं वैसा करके उन्हें प्रसंद करो तुमने छूलिए उसके लिए तूहister हो चंगाई दे दी उसके लिए स्थूती आमेन आमेन मेरे प्रियमित्रों, प्रभु ने चमतकार कर दिया बस आप विश्वास रखें उस बहन ने जैसा किया वैसा ही आप करें प्रार्थ ना करें, स्तूती करें एश्यू में संतुष्टी से बने रहें, बिलकुल न डरें हर हफ्ते ये आपका अद्बूस समय है इस कारिक्रम में मैं आपके लिए प्रार्थ ना करता हूँ आपके जान पैचान के लोग जो इस तरह से बहुत दुख उठा रहे हैं उनसे बोलिए कि ऐसा है कारिक्रम आता है आप प्रार्थ ना करें एश्यू से प्रभु चमतकार करेंगे ऐसा बोल के ये कारेकरम देखने के लिए कहें जान पैचान के दोस्तों का अब फोन करके बताएंगे तो वो अवश्य देखेंगे कि प्रभु इस तरह से चमतकार करते हैं आपके लिए भी करेंगे आप देखकर दुहाई लगाएं इस प्रकार से कहें हम धर्म बदलने के लिए नहीं कह रहें धर्म बदलना हमारा काम है ही नहीं एशु का संदेश देते हैं लोगों का उधार होता है बस इतना ही हिम्मत से बोलिए कि वो धर्म बदलने के लिए नहीं कहते हैं आप देखकर प्रार्थना करें, ईशू चमतकार करेंगे, आपके जान पेचान के जो दोस्त हैं, जो प्रभू से अंजान हैं, उन्हें बता, ये एक बड़ी सेवा है, स्वार्थी बनकर केवल आप ही ये कारिक्रम ना देखते रहें, हर हफ्ते आज के दिन ही उन्हें देखन करते हैं, रभू ईशू सदा आपको आशीश देते रहें, आमेन. प्रभू आपको आशीश दें